नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel Desh ki Saan Hamare kisan में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। किसान साथियों, वैसे तो हमने soyabean ki kheti से संबंधित वैरायटी का चयन कैसे करना है, आपके क्षेत्र में कैसी जलवायु है तो आपको कौन सा बीज का चयन किस प्रकार से करना है और सभी वैरायटियों की विशेषता और अवधि जो कितने दिन में वो परिपक्व होती है ऐसी जानकारी भी दे दी है। साथ ही साथ soyabean ki kheti की शुरुआत से लेकर अंत तक की सभी जानकारी दे दी है और बुआई के समय आपको क्या सावधानी रखनी है और भी सभी चीज़ें हमने बीज उपचार, अंकुरण परीक्षण जैसी जानकारियाँ भी हमने सभी वीडियो के माध्यम से चैनल पर दे दी हैं। पर अभी फिलहाल में बुआई में आठ से दस दिन का समय ही रह गया है और किसान साथियों के मन में लगातार सवाल हैं और कमेंट के माध्यम से वह सवाल भी आ रहे हैं कि जो है सोयाबीन की फसल में कौन-कौन से खाद की आवश्यकता लगती है, कौन-कौन से उर्वरकों की ज़रूरत पड़ती है और उन उर्वरकों का उपयोग किस प्रकार से और कितनी मात्रा में करना चाहिए। उन सभी किसान भाइयों को सरल जवाब देने के लिए हमने यह वीडियो बनाया है, जिस वीडियो में हम पूरी जानकारी देंगे कि कौन सा खाद किस प्रकार से और किस समय किस तरीके से कितनी मात्रा में देना चाहिए। तो आप पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, जिससे आपको पूरी जानकारी समझ में आए। जानकारी पसंद आए, मेहनत पसंद आए और वीडियो पसंद आए तो आप लाइक के रूप में अपना प्यार हम तक जरूर पहुंचाएं और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक व्हाट्सअप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर भी करें, जिससे वह भी इस जानकारी का लाभ ले सके और हमारी मेहनत सफल हो। और खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित सभी जानकारियाँ जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटे का बटन भी जरूर दबा दें, जिससे हम जो भी जानकारी के वीडियो डालेंगे वह बिना देरी के आप तक जल्दी से जल्दी मिल जाएंगे। तो आइए जानकारी शुरू करते हैं। किसान साथियों, सबसे पहले बात करें खाद उर्वरक की, तो अगर आप जैविक खेती अपना रहे हो तो काफ़ी अच्छी बात है और आने वाले समय के लिए जैविक खेती का ही दौर चालू होने वाला है। पर जैविक खेती को भी एकदम से नहीं अपनाया जा सकता है, धीरे धीरे जो ज़मीन में जहर है उसे कम करके हम धीरे धीरे आदत डाल सकते हैं। तो अगर आप जैविक खेती कर रहे हो तो आपके लिए वर्मी कंपोस्ट खाद और देसी गोबर की खाद काफ़ी अच्छे से काम करेगी और कार्बनिक तत्वों की पूर्ति के लिए हमें देसी गोबर की खाद दो से तीन ट्राली प्रति एकड़ के हिसाब से या पाँच से चार बैग जो होते हैं हम वर्मी कंपोस्ट के डालकर भी हमारे खेतों में कार्बनिक जो तत्व हैं उनकी पूर्ति करके अच्छी मात्रा में पोषक तत्व पैदा कर सकते हैं और उससे हमारी जो फसलें हैं उन्हें अच्छे से ग्रो करवा सकते हैं। ये तो हो गई जैविक किसानों के लिए या जैविक खेती करने वाले किसानों के लिए बात। अब आगे बात करें कि हम रासायनिक खेती ही कर रहे हैं तो उसके लिए कौन-कौन से खादों की आवश्यकता लगती है। तो किसान साथियों, हमने गर्मी के समय में अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें कि मिट्टी परीक्षण की बात हमने की थी। तो आपने अगर मिट्टी परीक्षण करवाया है तो उस रिपोर्ट में जिस जिस खाद की आपके खेतों में कमी आई है उसकी मात्रा आपको ज़्यादा रखनी है, बाकी जो नॉर्मल है उनकी मात्रा आपको सामान्य रखनी है और उस रिपोर्ट के हिसाब से आपको अपने खाद उर्वरक का मैनेजमेंट करना है, जिससे कि आप कम खर्चे में अधिक उत्पादन ले सकते हो। बात करें जिन किसान भाइयों ने मिट्टी परीक्षण अभी तक नहीं करवा पाया है और वो सामान्य रूप से ही खेती कर रहे हैं तो उनके लिए जो है सोयाबीन अनुसंधान केंद्र द्वारा खाद उर्वरक की जो लिस्ट जारी की गई है उसमें अपने हिसाब से अपन अगर देखें तो सोयाबीन में मुख्यतः पाँच से छः पोषक तत्वों की आवश्यकता लगती है, जिसमें कि तीन तो मेन बेसिक तत्व होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। उसके अलावा सल्फर की मात्रा भी लगती है और मैग्नीशियम और जिंक भी पोषक तत्वों के रूप में हमें सोयाबीन की फसल में काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता लगती है। बात करें इनकी मात्रा की तो अपने को प्रति एकड़ के हिसाब से अगर बात करें तो आठ से बारह किलो नाइट्रोजन की आवश्यकता लगती है, बत्तीस से पैंतीस किलो प्रति एकड़ के हिसाब से फास्फोरस की आवश्यकता लगती है और आठ से दस किलो प्रति एकड़ के हिसाब से पोटास की आवश्यकता सोयाबीन की फसल में लगती है। उसके अलावा सल्फर की बात करें तो पाँच किलो प्रति एकड़ के हिसाब से सल्फर की आवश्यकता भी होती है और जिंक और मैग्नीशियम की मात्रा भी दो से ढाई किलो या तीन किलो तक प्रति एकड़ हम ले सकते हैं, जिससे कि खेत में संतुलित मात्रा में उर्वरक और पोषक तत्वों का भंडारण बना रहेगा और सोयाबीन की फसल अच्छी उत्पादन के साथ अच्छी क्वालिटी की ओर अग्रसर होती रहेगी। करें इनकी पूर्ति के लिए हमें कौन से खादों का उपयोग करना चाहिए, तो हम जो डी ए पी अट्ठारह छियालीस खाद होता है उसका उपयोग भी कर सकते हैं, उसके साथ पोटास की मात्रा मिलाकर तीनों तत्वों की पूर्ति कर सकते हैं। उसके अलावा जो बारह बत्तीस सोलह एन पी के आता है उसका उपयोग करके भी हम जो तीन मुख्य तत्व हैं उनकी पूर्ति कर सकते हैं। इसके अलावा फास्फोरस और सल्फर की पूर्ति के लिए हम एस एस पी का उपयोग भी कर सकते हैं। इन तीनों विकल्प में से कोई भी हमारे यहाँ पर जो अवेलेबल हो उनकी पूर्ति जो हमने अनुपात बताया है प्रति एकड़ के हिसाब से मात्रा बताई है उस हिसाब से आप कर सकते हो। इसके अलावा सल्फर की पूर्ति के लिए आप दानेदार सल्फर भी आता है और अगर आप पाउडर वाला सल्फर या जो डस्ट आती है उसका उपयोग भी कर सकते हो। यह जो अट्ठानवे परसेंट वाला सल्फर आता है वह काफ़ी अच्छे से काम करता है और कम मात्रा में अच्छे से आप सल्फर की पूर्ति अपने खेतों में कर सकते हो। इसके अलावा जिंक, मैग्नी, मैग्नीशियम और सभी पोषक तत्वों की पूर्ति कॉम्बी किट आता है, सभी कंपनियां आजकल बनाने लग गई हैं, तो आप अपनी विश्वास पात्र कंपनी का कॉम्बी पैक लेकर जो है अलग-अलग खादों की पूर्ति एक ही कॉम्बी पैक के माध्यम से अपने खेतों में कर सकते हो। तो बात हो गई जैविक खेती की, मिट्टी परीक्षण के अनुसार खाद उर्वरक की और रासायनिक तरीके से हम किस प्रकार से कौन से खादों के द्वारा अपने खेतों में उपयोग करके पूर्ति खादों की या उर्वरकों की कर सकते हैं उसकी बात। अब आगे बात करें इनका उपयोग हमें किस समय करना चाहिए, तो किसान साथियों नाइट्रोजन की आधी मात्रा और सभी खादों की पूरी मात्रा हम बुआई के पहले ही खेतों में डाल सकते हैं और जो नाइट्रोजन की आधी मात्रा बची है वह वेजिटेटिव ग्रोथ के समय सोयाबीन की फसल जब 20 दिन की होती है उस समय हम कर सकते हैं। तो उसके हिसाब से जो हम उपयोग करते हैं तो फसलों को अच्छा लाभ मिलता है और सभी उर्वरक अच्छे से काम करते हैं। तो सभी खादों का पूर्व हम जो खेत की तैयारी करते हैं उस समय उपयोग कर सकते हैं और नाइट्रोजन की आधी मात्रा लेकर उसका उपयोग इस समय करना है, बाकी जो है 20 दिन के बाद हम कर सकते हैं। तो बात हो गई खाद के उपयोग के समय की। अब हम तरीका क्या अपनाना चाहिए, किस प्रकार से खादों को खेत में डालना चाहिए जिससे कि अच्छे से लाभ मिले, तो किसान भाई अलग-अलग तरीका अलग-अलग खादों के लिए अपनाते हैं, जिससे कि अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग प्रचलन के हिसाब से इसका उपयोग किया जाता है। कहीं-कहीं पर भुरकाव विधि से किया जाता है तो कहीं पर बुआई के समय खाद को बीज के साथ डाला जाता है तो कहीं कहीं पर सोयाबीन की खड़ी फसल में इसे डाला जाता है। पर सही समय बुआई के पहले खेत की तैयारी करते समय ही खाद उर्वरक को डालना चाहिए, जिससे कि वह खेतों में अच्छे से मिल जाए और पौधे को आवश्यकता अनुसार उसकी पूर्ति करने में सहायता मिलती रहे। तो हम बात करेंगे जो बुआई के समय, बुआई के पहले खेतों की तैयारी करते समय किस प्रकार से उपयोग करना चाहिए। तो हम जो है तैयार करते समय इसका उपयोग करना चाहिए। खेत तैयार करते समय इसका उपयोग करने में हमें सीडील की सहायता से या जो उर्वरक प्लांटर होते हैं या जब खाद फेंकने की मशीनें होती हैं उनका उपयोग करके हम खेत की तैयारी करते समय मिट्टी में इसे मिला सकते हैं। खाद को उड़ाने के बाद, खाद को खेत में डालने के बाद उसमें एक बार हमें फिर से कुछ पंजे की सहायता से खेत की हंकाई करनी चाहिए, जिससे कि खाद एकदम से अच्छे से मिल जाए। या हम अगर खेत तैयार करने के बाद सीड ड्रिल की सहायता से खेत को जो खाद को खेत के अंदर डाल रहे हैं तो उसमें हमें फिर कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, क्योंकि सीड ड्रिल से गहराई में ही खाद डलता है और उससे अच्छे से खेत में मिल जाता है। और जैसे ही हम सोयाबीन की बुआई करते हैं तो उसकी जड़ें खाद की ओर अग्रसर होती हैं और खाद की पूर्ति अच्छे से हो जाती है और वह खाद वेस्ट भी नहीं जाता है, धूप से ख़राब भी नहीं होता है, पानी में बह कर भी नहीं जाता है और लंबे समय तक अपनी फसल को लगता है। और अगर हम बीज की बुआई के साथ साथ अगर खाद डालते हैं तो सड़ने का भी खतरा रहता है, इसलिए हमें खादों की पूर्ति बुआई के पहले खेत तैयार करते समय सीडिल की सहायता से डाल देना है। उसके बाद बुआई हमें कुछ दिनों बाद अलग से करना चाहिए। किसान साथियों, यह बात हो गई खाद की पूर्ति की और तरीके की और सही समय की। तो इस हिसाब से अगर आप खाद उर्वरक का प्रबंधन करते हो तो आपके यहाँ पर soयाबीन की खेती अच्छे से की जा सकती है। इसके अलावा कोई खाद छूट गए हैं तो आप उनका स्प्रे के माध्यम से भी उपयोग कर सकते हो, क्योंकि जैसे जैसे समय की अवधि और उम्र बढ़ती रहती है, अवस्था बढ़ती रहती है, उस हिसाब से खाद की आवश्यकता लगती है। तो आगे आने वाले समय में उसकी जानकारी भी हम खड़ी फसल जब रहेगी तब देंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे कि आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहे। यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, वीडियो को पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें, जिससे हमें पता चल सके कि कौन-कौन किसान भाई हमारी जानकारी को पूरा अंत तक देखते हैं। इसके अलावा आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट जरूर करें, जिससे हम आपके सवालों के जवाब भी देंगे। आपके कोई सुझाव होंगे तो वह भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुंचाने का हम प्रयास करेंगे। और किसान साथियों, चैनल पर खेती से संबंधित सभी जानकारी डाल रखी हैं, आप वह भी जाकर देखें, उन्हें भी लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।